हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12 Chemistry Ncert chapter 2, जिस चैप्टर का नाम है विलयन अर्थात Solution, इसमें आज हम बच्चों यहाँ पर एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं कि बाष्प दाब के आपेक्षिक अवनमन से विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की गणना। ये विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की जो गणना है वो अपन राउल्ट के नियम के आधार पर करते हैं। यदि आपने राउल्ट का नियम नहीं पढ़ा तो फिर आपको ये बिल्कुल समझ में नहीं आने वाला है। थोड़ा सा मैं राउल्ट के नियम के बारे में चर्चा कर लूंगा, बस 3 मिनट का समय देंगे तो पूरा राउल्ट का नियम खत्म हो जाएगा। राउल्ट के नियम के आधार पर राउल्ट ने बताया कि किसी भी विलयन का वाष्प दाब, जैसे हमारे पास विलयन का या विलायक का, जब हमारे पास किसी भी विलयन में अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला हो, क्या मिला हो, अवाष्पशील विलेय पदार्थ मिला हो, तो विलयन या विलायक का वाष्प दाब विलायक के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है। विलायक के मोल प्रभाज मतलब x के समानुपाती होता है। जब समानुपाती हटाते हैं तो के एक नियतांक लग जाता है बच्चों। यहां पर यदि हम कहें कि शुद्ध विलायक के लिए, शुद्ध विलायक यदि हो तो मोल प्रभाज एक होता है। शुद्ध विलायक के लिए मोल प्रभाज एक होता है और पी ए का मान हम मान के चले पी नॉट ए या पी जीरो ए, यहां पर यदि रखते हैं बच्चों तो आपका पी जीरो ए बराबर के आ जाएगा। फिर से के का मान जब रखेंगे तो पी ए बराबर P zero A into X A आ जाता है। ये हमने राउल्ट के नियम से सीखा था। किसी हम एक घटक के लिए बात करते हैं, यदि विलयन में दो घटक हैं तब दोनों घटक का जो मोल प्रभाज है वो आपका एक होता है। जैसे हमारे पास विलयन में दो घटक हैं ए और बी, तब दोनों का जो मोल प्रभाज है एक होता है बच्चों। यदि हम एक्स ए का मान निकालना चाहें तो आप कहोगे वन माइनस एक्स बी हो जाता है। अब इस एक्स ए का मान यहां पर रख दें तो आपका निकल कर आएगा पी ए बराबर P zero A one minus X B आ जाएगा। चीजें क्लियर है। इसके बाद बच्चों यदि पक्षांतर, अ, मतलब गुणा कर दें तो P zero A minus P zero A into X B हो जाता है। यदि पक्षांतर करेंगे ये हमारा माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा तो P zero A X B बराबर ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस आ जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत। और यहां से एक्स बी निकाल सकते हो, पक्षांतर आएगा तो एक्स बी बराबर आ जाएगा P, uh, zero A minus P A बटा पी जीरो ए। यही आपके बच्चा एक्स बी का मान आ गया, विलेय पदार्थ के, विलेय पदार्थ के मोल प्रभाज का वैल्यू निकल कर आ गया। तो ये राउल्ट का नियम कहता था। देखो बढ़िया सिस्टम समझा दिया ना, 2 मिनट का समय ही लगता है राउल्ट के नियम में, ज्यादा कुछ नहीं होता है। तो राउल्ट ने यह बताया था कि एक्स बी बराबर P zero A minus P A बटा पी जीरो ए, अर्थात वाष्प दाब में जो आपेक्षिक अवनमन है वो विलेय पदार्थ के मोल प्रभाज के बराबर है। ये आपका मोल प्रभाज है, एक्स बी मोल प्रभाज है। मोल प्रभाज कैसे निकालते हैं कि जिस भी घटक का मोल प्रभाज निकालना है, जैसे विलयन में कई सारे घटक हैं, विलयन में दो घटक हैं, मान के चलता हूं विलयन में दो घटक है ए और बी। तब बच्चों इनका हम मोल प्रभाज निकालेंगे तो इसका एक्स ए हो जाएगा, इसका एक्स बी हो जाएगा। यदि एक्स ए निकालना चाहते हैं तो एन ए बटा N A plus N B, मतलब जिस भी घटक का मोल प्रभाज निकालना है उसके मोल की संख्या और विलयन में जितने घटक हैं उनके सबके मोल की संख्या का अनुपात मोल प्रभाज कहलाता है। मोल प्रभाज क्या कहलाता है? जिस भी विलयन के घटक का हमें मोल प्रभाज निकालना है तो उसके घटक, उस घटक के मोल की संख्या और विलयन के समस्त घटकों की मोल की संख्या का अनुपात मोल प्रभाज कहलाता है। बच्चों यदि हम एक्स बी की बात करें तो एक्स बी मतलब दूसरे घटक यानी एन बी हो जाएगा और नीचे N A plus N B हो गया। चीजें क्लियर है कि विलयन के एक घटक के मोल की संख्या और विलयन में समस्त घटकों के मोलों की संख्या का अनुपात आपका मोल प्रभाज कहलाता है। जो बेसिक चीज है उसे तो पढ़ना पड़ेगा, उसे आप टाल नहीं सकते। तो यहां पर क्या बोला है, विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान की गणना। अच्छा, विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान मतलब बी के आणविक द्रव्यमान अर्थात एमबी का हमें मान निकालना है। और हम कैसे निकालेंगे, हमने कहा ना राउल्ट के नियम से ही हम निकाल देंगे। तो जैसा कि हमने आपको एक प्लस पॉइंट समझाया कि बाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, ये देख सकते हो आप लोग, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन कितना होता बच्चों, एक्सबी बराबर, एक्सबी बराबर, तो एक्सबी बराबर मुझे यहां पर लिखना है P zero A minus P A बटा पी जीरो ए। ये बाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन है। मुझे क्या निकालना है, एमबी का मान निकालना है। एक एक स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना होगा। यदि मैं आपसे कह दूं कि आपका पीए क्या है, ये विलयन का, विलयन का वाष्प दाब है। क्या बच्चों, विलयन का वाष्प दाब है, ठीक है। यदि आप इसका बेहतर नोट्स बनाना चाहते हैं तो आप मेरे साथ नोट्स बनाते चलें। यदि आपके पास नोट्स नहीं है, लेना चाहते हैं तो कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास आप कंटेक्ट कर सकते हैं बच्चों। अब मैं कह दूं कि पी जीरो ए क्या है, ये शुद्ध विलायक का है। ये मेरा पी ए जो है एक प्रकार से विलायक कह दो आप, क्या बोल दो, विलायक का वाष्प दाब है, ठीक है। विलयन हमारा विलायक दोनों बराबर होता है, क्यों? क्योंकि यदि विलयन में विलेय अवाष्पशील है तो विलयन और विलायक दोनों का वाष्प दाब समान होता है। ये शुद्ध विलायक का वाष्प दाब है, किसका है, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब है, वाष्प दाब है। और बच्चों यदि मैं कह दूं एक्सबी क्या है, एक्सबी क्या है, ये आप बताओ जरा, विलेय का मोल प्रभाज है, विलेय का मोल प्रभाज है।
कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं यदि XB बोलूं कि XB क्या है तो मोल प्रभाज है, और मोल प्रभाज को अपन यहां पर XB जो बच्चों विलेय का मोल प्रभाज है, तो XB बराबर मैं आपसे कह दूं तो आप सिंपल तरीके से कहोगे कि सर NB बटा NA प्लस NB होगा। मोल प्रभाज कहलाता क्या है? विलयन के एक घटक के मोल की संख्या और विलयन में समस्त घटकों की मोल की संख्या का अनुपात है। विलयन में एक घटक के मोल की संख्या, इसको आप समीकरण दो दे देंगे, जहां मैं आपसे कह दूं Na क्या है, ये विलायक, विलायक के मोलों की संख्या है, विलायक के मोलों की संख्या है। और बच्चों Nb क्या है, विलेय के, विलेय के मोलों की संख्या है। एक चीज तो हमेशा याद रखना कि भाई साहब मोल प्रभाज निकालते कैसे हैं। जिस भी घटक का मोल प्रभाज निकालना है उसकी मोल की संख्या और विलयन में समस्त घटकों की मोल की संख्या। जैसे मैं आपसे कह दूं बी हमारा विलेय है तो विलेय की मोल की संख्या और विलयन, ये दोनों मिलाकर विलयन बन गए तो विलयन के मोल की संख्या का अनुपात मोल प्रभाज कहलाता है। या विलयन के एक घटक की मोल की संख्या और विलयन में उपस्थित समस्त घटकों के मोल की संख्या का जो अनुपात है वो विलयन का मोल प्रभाज कहलाता है। अब ये मोल की संख्या कैसे निकालते हैं सर, यही तो डाउट है, यहां तक तो क्लियर है आपका। इसके बाद हम कह दें यदि आपसे कि Na बराबर कितना होता है तो वेट बटा मास, और आपसे कह दें कि Nb बराबर कितना होता है बच्चों, तो इसका हो जाएगा WB बटा MB, वेट बटा मास। यानी विलायक का जो मात्रा है WA है, विलायक का आणविक द्रव्यमान MA है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, लिखने की जरूरत तो नहीं पड़ेगी, इतना तो क्लियर है बच्चों। इसलिए तो कहता हूं कि थोड़ा सा यार नोट्स ले लो, आप लोगों का भी थोड़ा सा कल्याण होगा और आप लोगों को प्रॉपर रूप से तैयारी कर पाएंगे। ठीक, अब मैं समीकरण दो में मान रख दूं। कुछ बच्चे तो कमेंट करते हैं कि सर बहुत लिखाते हैं आप। समीकरण दो, समीकरण दो में मान रखने पर, मान रखने पर, चलो भाई मान रख दो जरा। समीकरण दो में मान रखेंगे तो एक्स बी बराबर आपका आ जाएगा एन बी, एन बी का मान कितना है डब्ल्यू बी बटा एम बी, और नीचे बच्चों N A plus N B मतलब डब्ल्यू ए बटा एम ए प्लस का डब्ल्यू बी बटा एम बी हो गया। ठीक, यहां तक चीजें क्लियर है बच्चों। इसको मैं एक प्रकार से समीकरण तीन दे सकता हूं, समीकरण तीन दे सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। मैंने वैल्यू तो पुट किया है और कुछ भी नहीं किया है, वैल्यू पुट किया है और कुछ भी नहीं किया है। अच्छा, अब मैं आपको कह दूं समीकरण तीन और समीकरण एक, समीकरण एक कहां पे है, जरा ध्यान दो, जरा ध्यान दो भैया। समीकरण एक, ये एक्स बी बराबर P zero A minus P A बटा पी जीरो ए समीकरण एक है। एक्स बी यहां पर भी है और एक्स बी यहां पर भी है, दोनों को तुलना कर दें। समीकरण एक व तीन से। तो हमारा समीकरण एक है P zero A minus P A बटा पी जीरो ए, ठीक है। और इधर का कितना बच्चों, डब्ल्यू बी बटा M B divide by W A बटा M A plus W B बटा एम बी। ये लो भाई, यहां तक तो चले आओ, धीरे धीरे करके चले आओ। अब यदि विलयन तनु है, तनु मतलब विलेय पदार्थ की मात्रा बहुत कम है। यदि विलयन तनु है, बात बच्चों यहां पर थोड़ा समझिएगा कि तनु विलयनों के लिए, तनु विलयनों के लिए, तनु विलयनों के लिए भाई देखो मोल प्रभास तो टोटल एक होता है भाई, विलायक और विलेय का टोटल एक होता है, ये तो सबको पता है ना, मोल प्रभाज टोटल एक होता है। अब इनकी मोलों की संख्या की बात करें तो यदि विलयन तनु है मतलब उसमें विलेय पदार्थ की मात्रा बहुत कम होगी, समझ रहे हैं। अर्थात हम कह दें कि डब्ल्यू बी बटा एम बी का मान जो है, यानी ये आपके विलेय की बात है, मान डब्ल्यू ए बटा एम ए से बहुत कम, बहुत कम होता है, मतलब नगण्य होता है, ना के बराबर होता है। इसलिए, इसलिए इसको आप समीकरण चार दे सकते हैं। समीकरण चार, समीकरण चार से यहां पर आप देखना भाई, समीकरण चार से यहां पर आप देखो हर वाले भाग में से उपेक्षा करेंगे, ठीक है। समीकरण चार से W B upon M B की उपेक्षा करने पर, उपेक्षा करने पर, उपेक्षा करने पर तो कितना बचेगा बच्चों, P zero A minus P A बटा पी जीरो ए बराबर में इधर बचेगा डब्ल्यू बी बटा एम बी, यहां तो रहेगा ही, नीचे हमारा हो जाएगा डब्ल्यू ए बटा एम ए। अब देखिएगा बच्चों बहुत सिंपल तरीके से, ये देखो ये भाग में है ना, कोई दिक्कत तो नहीं होगा, मतलब इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं डब्ल्यू बी बटा एम बी और ये ऊपर जाएगा बच्चों तो एम ए बटा डब्ल्यू ए। अब देखिएगा ना, एक स्टेप में यहां पे कहानी ट्विस्ट लाएगा। कैसे, हमें एम बी का मान लाना ना तो भाग में इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा एम बी बराबर, ठीक है। यहां पे आपके पास कितना है, डब्ल्यू बी है तो डब्ल्यू बी, आपके पास एम ए है तो एम ए, ये भाग में इधर जाएगा तो गुणा में हो जाएगा, और जो गुणा में ऊपर है नीचे जाएगा तो भाग में हो जाएगा।
ठीक है। और बच्चों यहां पर आपका डब्ल्यू ए है तो डब्ल्यू ए रहने दो। यही है विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान का फार्मूला, विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान का फार्मूला। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इतना अच्छे तरीके से क्लियर कर लिए होंगे कि दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस बच्चों आप लोग निरंतर हमारे साथ जुड़े रहिए, छोटे-छोटे लेक्चर के माध्यम से आपको सारा Solution कराया जा रहा है, बेहतर रूप से तैयारी कराया जाएगा, बिल्कुल निश्चिंत रहें। आज के लिए इतना ही फिलहाल, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।